हेलो एवरीवन बेटा हमने कल चैप्टर नंबर थ्री कंप्लीट किया था। केस स्टडीज थोड़ी बहुत करा दी थी मैंने उसकी, और case studies chapter number three पे दो तीन टॉपिक पे ही आ सकती है, क्योंकि टॉपिक्स ही दो तीन है। कौन कौन से चैप्टर थ्री हमने टॉपिक्स जिस पे केस स्टडीज आएँगी, एक तो बिजनेस एनवायरनमेंट के डायमेंशंस पे सबसे ज्यादा और इम्पोर्टेंस पे आ जाएगी थोड़ी बहुत। अदरवाइज जो नया टॉपिक आया, कम चांसेस है डिमोनेटाइजेशन और उसके फीचर्स, इस पे चांसेस कम है। बिजनेस एनवायरनमेंट के डायमेंशंस और इम्पोर्टेंस पे सबसे ज्यादा आएगी। बाकी जो टॉपिक था एलपीजी और उसका इम्पैक्ट, वो तो टॉपिक ही क्या हो चुका है, सिलेबस से कट चुका है। अब बेटा ये जो अगले चार चैप्टर हैं, वैसे तो हम कंटिन्यूटी में करेंगे, ये पांचों चैप्टर लिंकेज में है, planning, organising, staffing, directing and controlling. अब मैं कौन सा चैप्टर स्टार्ट करा रहा हूँ, प्लानिंग। तो बात को ध्यान से समझना। सबसे पहले what do you mean by planning, plan करना किसे कहते हैं, और बेटा करना क्या है इस चैप्टर में समझते रहना। पहले प्लानिंग का आज Meaning समझेंगे, फिर फीचर समझेंगे, फिर लिमिटेशन समझेंगे, फिर इंपॉर्टेंस समझेंगे, फिर प्लानिंग प्रोसेस समझेंगे और लास्ट में टाइप्स ऑफ प्लान समझेंगे। अलग अलग टॉपिक हैं। सबसे पहले प्लानिंग के Meaning और फीचर्स दो से पांच मिनट में कंप्लीट करते हैं। बेटा ये प्लान वर्ड हर एक ने सुना हुआ भी है और हर एक ने बनाए हुए भी हैं। भैया हम तो बनाते नहीं, वैसे तुम बताता हूँ कहाँ बनाते हो। जब तुम्हें घूमने जाने का बहुत शौक होता है तो तुम प्लान बनाते हो। भाई साहब पेपर खत्म होते ही, जैसे ही पेपर खत्म होंगे हम यहाँ घूमने जाएंगे, इस दिन जाएंगे, वहां पे रुकेंगे, इतना खर्चा होगा, ये ये जगह घूमेंगे। और न्यू ईयर प्लान छोड़ो, सबने अभी फेयरवेल पार्टी करी थी तो उसके लिए प्लान ही तो बनाया था कि भाई हम जो फेयरवेल पार्टी है वो छह फेयरवेल जो पार्टी है वो छह जनवरी को होगी, या सात बात ना हो सात जनवरी को होगी, उसमें इतना बजट आएगा, उसमें इतना इतना पैसा लिया जाएगा। एक बात जरा ध्यान से सुनना, क्या प्लान हमेशा फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में होता है? प्लान हमेशा किसके बारे में होता है? फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में। प्लानिंग का मतलब क्या है? सोचना कि कल को हम क्या, कब और कैसे करने वाले हैं। आज के दिन हम यहाँ पे हैं और जहां हम जाना चाहते हैं, where we are and where we want to go, उसके बीच का जो ब्रिज है, ये जो ब्रिज का गैप है, ये कौन कंप्लीट करेगा? ये प्लानिंग कंप्लीट करेगा। तो बात को ध्यान से समझना, ये है प्रेजेंट पोजीशन और ये है फ्यूचर पोजीशन। इन दोनों के बीच में क्या काम आएगा? प्लानिंग। प्लानिंग एक ब्रिज का काम करेगा, where we are and where we want to go. Planning एक प्रोसेस है जिसमें हम सोचते हैं कुछ भी करने से पहले, जिसमें हम प्लान्स बनाते हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए। और प्लान हमेशा किसका कोर्स ऑफ एक्शन है? For the future. Hand written notes में मैं एक ये लाइन लिखवाता हूँ, एक ये लाइन लिखवाता हूँ। ये वाली जो लाइन है देखो, इसे मैं बाद में रीड कराता हूँ। जब हम पूरा का पूरा प्लानिंग प्रोसेस कर लेंगे तो ये अपने आप ही आपको याद हो जाएगा। तो अभी दो तीन लाइन है। प्लानिंग एक प्रोसेस है किस चीज का? थिंकिंग बिफोर डूइंग या making plans for the organisation. ये एक ब्रिज का काम करेगा, where we are and where we want to go.
दो लाइनें बहुत बेटा फीचर्स आएँगे। अब बड़े ही ध्यान से सुनते रहना, छह सात फीचर्स हैं, यहीं पे याद हो जाएँगे। फिर मैं एक बार दिखा दूँगा और तुम्हें यहीं पे काम खत्म हो जाएगा। पहले तो आपको पता ही है, मेरे दो या मेरे तीन अनमोल रतन, है ना? कौन कौन से? It is a continuous process it is all pervasive आराम से पहले एक एक लाइन एक मिनट आराम से बेटा। अभी खाली हम दो तीन अनमोल रतन पे ही हैं, फिर उसके बाद कॉमन पॉइंट करेंगे फीचर्स पे। कॉन्टिन्यूस प्रोसेस क्यों मैं आपको बताता हूँ। आपने टेंथ पास करने के लिए अलग प्लान बनाया होगा। वो ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो गया, फिर ट्वेल्थ के लिए अलग प्लान बनेगा, फिर हायर स्टडीज़ के लिए अलग प्लान बनेगा। तो जो प्लान है वो कॉन्टिन्यूसली चलता रहता है, जब एक ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाता है, फिर हम अपने अलग, अगले ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए क्या बनाते हैं? न्यू प्लान बनाते हैं। इसलिए क्या कहा गया? Planning is a continuous process. अच्छा सेकंड बेटा फ़ोन को बिल्कुल साइड में रख दो। बिल्कुल शांत। सेकंड क्या है? Planning is all pervasive. All pervasive का मतलब क्या है? बेटा प्लानिंग हर एक जगह अप्लाई होगी। चाहे आपके ऑर्गेनाइजेशन का साइज़ बड़ा है, चाहे ऑर्गेनाइजेशन का साइज़ छोटा है, चाहे आप प्रॉफिट मेकिंग हो या नॉन प्रॉफिट मेकिंग हो, इवन तीनों लेवल पे, चाहे टॉप लेवल की बात करें, चाहे मिडल की या ऑपरेशनल की। तो बेटा ये दोनों बातें याद रहेंगी, कॉन्टिन्यूस एंड ऑल परवेसिव। और एक और बात, planning helps in achieving goals या ग्रुप गोल्स। आपके गोल्स को बेटा एक लाइन किसी ने बिल्कुल सही कही है, ध्यान से सुनना। Fail to plan, fail to plan is planning to fail. अगर आप एक अच्छा प्लान नहीं बना पा रहे हो तो एक प्लान अपने आप बन रहा है। किस चीज का प्लान बन रहा है? फेल होने का प्लान बन रहा है। बेटा आपको ही मैं ये कहूँगा, अभी दोबारा, अभी हम सत्रह अट्ठारह, आज कौन सी तारीख है? अट्ठारह उन्नीस है, अट्ठारह है, लगभग पैंतीस दिन या छत्तीस दिन बाद आपका पेपर है, चौबीस अक्टूबर से। बेटा अगर इन्हें अच्छे से यूटिलाइज करना है ना, तो एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए आपके पास पूरा, कि भाई मैं सुबह इतने बजे उठूँगा, इतने घंटे पहले सेल्फ स्टडी, फिर ये अपने लिए टाइम, देन उसके बाद ये कोचिंग का टाइम है, फिर रात को इतने घंटे पढ़ूँगा। अगर ये एक प्रॉपर प्लान आपने बना रखा होगा तभी उस प्लान को एग्जीक्यूट कर पाऊँगे। बेटा मैंने बीच में कह दिया था ये आपको जहाँ अपने लिए टाइम चाहिए, चाहे वो सुबह हो या शाम को, लेकिन उसे एक लिमिट में ही तो चलाओगे। और एक और बात, एक महीने तो फोन चलाना ही नहीं चाहिए अगर बहुत जरूरी ना हो। लेकिन हाँ, अगर आपको बाहर फिजिकल एक्टिविटी नहीं करनी, आप फोन चला लो आधा एक घंटा, लेकिन एक प्लान बनाओ बेटा, तभी आप अपने गोल्स को अचीव कर पाओगे। आप कभी भी किसी रैंकर का इंटरव्यू सुन लेना, जिसकी अच्छी रैंक आई होगी, वो हमेशा ये बताएगा कि मेरा ये प्लान था, मैं ऐसे ऐसे पढ़ता था, मैंने पहले ही ऐसे प्लान बना रखा था। तो हमेशा गोल्स तभी अचीव होंगे जब आपका प्लान अच्छा हो। देखो तीन पॉइंट तो आप याद रखोगे, बाकी तीन आराम आराम से डिस्कस करता हूँ। क्या प्लान हमेशा फ्यूचर के बारे में होता है? तो इसे कह देते हैं प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक। भाई ये तो फ्यूचर के बारे में, हमेशा फ्यूचर की, कल को कितने गुड्स प्रोड्यूस करने हैं, एक गुड्स को बनाने में कितना खर्चा आना चाहिए, तो प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक, वो हमेशा फ्यूचर के बारे में ही होती है। तो ये भी बात याद रखेंगे। एक और बात याद रखना कितना आसान है, पांच फंक्शन है, planning, organising, staffing, directing and controlling. Planning number one पे आ रहा है तो इसे लिख दिया जाता है planning is the primary function of management. बताओ मजाक, ये भी फ्यूचर बना दिया, planning is the primary function, planning is futuristic. दो जरा ध्यान से समझना है, एक लिखा है, एक और बात बेटा, क्या प्लान बनाने के लिए पढ़े लिखे लोगों की जरूरत है? थोड़ा सा अपनी मेंटल एक्सरसाइज है ये, थोड़ा सा इंटेलेक्चुअल लोगों की जरूरत है बेटा, इसीलिए लिखा जाता है planning is a mental exercise. मतलब इसमें आपको इंटेलेक्चुअल पर्सन की जरूरत होगी, अनपढ़ लोग इतना अच्छा प्लान नहीं बना सकते। अब इंडिया की ग्रोथ के लिए, इंडिया में कहाँ पे कितना पैसा लगेगा, तो उसके लिए कौन से लोग प्लान बनाते हैं? इंटेलेक्चुअल पर्सन, पढ़े लिखे लोग जिनकी पर्सनैलिटी, नॉलेज, इमेजिनेशन बहुत अच्छी हो। तो बेटा ये एक मेंटल एक्सरसाइज है, खाली एक अच्छा पढ़ा लिखा इंसान ही बहुत अच्छा प्लान एग्जीक्यूट करा सकता है। वो जब प्लान बनाएगा वो लॉजिकल प्लान बनाएगा कि मुझे कब क्या और कैसे अचीव करना है, वो कोई इलॉजिकल बात नहीं करेगा। अगर आप अपना प्लान गलत बनाओ ना तो वो भी अच्छी बात नहीं है। तो बेटा छह पॉइंट पहले याद करें, फिर जो लास्ट वाला होता है ना वो प्लानिंग प्रोसेस में बता देता हूँ कि प्लानिंग प्रोसेस के थ्रू से मैं याद करवाता हूँ। प्लानिंग इन्वॉल्व डिसीजन मेकिंग, वो मैं उसके थ्रू कराता हूँ। अभी जरा छह याद रख, दोबारा बिना देखे। पहले तीन, गोल ओरिएंटेड मतलब it helps in achieving group goals, या it is a continuous, it is all pervasive. अगर फीचर्स आगे तीन तो तुम्हारा काम पक्के, बाकी तीन भी कितने इजी है। फ्यूचर के बारे फ्यूचरिस्टिक पहला है तो प्राइमरी, और बेटा भेजे का यूज करना है तो मेंटल एक्सरसाइज है ना, लोगों के पास बस वो रहा नहीं कॉमन सेंस, वो चीज है। अभी खाली हेडिंग हेडिंग को एक बार, planning focus on achieving objective, planning is the primary function, planning is all pervasive, planning is continuous, planning is futuristic, planning involves decision making. ये मैंने क्या कहा था, प्लानिंग प्रोसेस के साथ, और planning is a mental exercise. अब थोड़े बहुत अगर एक एक लाइन हेडिंग याद होगी तुम्हारा काम हो गया। केस स्टडीज इस पे नहीं आएगी इतनी, आएगा तो तुम्हारे मजे हैं, सीधा आ जाए पीछे।
अब एक बार जरा मेरे साथ एक आधी लाइन अगर हम जो लिखना चाहें, आप खुद भी लिख सकते हो, जो मैं मेन बात रीड करा दूँ, जैसे कि पहले वाले में ऑब्जेक्टिव अचीव करने में कैसे मदद करता है प्लान। प्लानिंग में ही हम सारे ऑब्जेक्टिव डिसाइड करते हैं कि फ्यूचर में क्या करना है और उसके लिए क्या भी बनाएँगे स्टेप। बेटा प्लानिंग प्रोसेस बताऊँगा, पूरा का पूरा एक लंबा प्रोसेस है जहाँ पे कंपनी एक डिटेल सीक्वेंस में प्लान बनाती है। आप समझो जो कंपनी प्लान बनाती है कि मेरा अगला टारगेट है कि अगले महीने या अगले साल मेरी सेल एक लाख करोड़ होनी चाहिए, तो यार कितनी प्लानिंग होती होगी और क्या सोच के प्लानिंग होती होगी, तो वो पूरा प्लानिंग प्रोसेस बताएगा। प्लानिंग बेस है सारे मैनेजमेंट फंक्शन का। सारे मैनेजमेंट फंक्शन किसके अकॉर्डिंग होंगे? प्लान्स के अकॉर्डिंग ही। प्लानिंग कहाँ पे अप्लाई होगी? हर लेवल, हर एक डिपार्टमेंट में। ये बात मैंने बताई थी। प्लान हमेशा किसके लिए बनता है? पर्टिकुलर पीरियड के लिए। जब पीरियड खत्म, जैसे टेंथ क्लास खत्म, प्लान खत्म, ट्वेल्थ क्लास खत्म, प्लान खत्म। At the end of the period there is a need for new plan on the basis of new requirement. बेटा आपको ये लगेगा यार टेंथ क्लास में तो दो घंटे ही पढ़ाई हो जाती थी क्योंकि वहाँ की रिक्वायरमेंट अलग है, अच्छे नंबर आ सकते हैं। ट्वेल्थ में या चार पाँच घंटे पढ़ के बहुत अच्छे नंबर आ सकते हैं, लेकिन अगर प्रोफेशनल स्टडी करनी है तो वहाँ कम से कम आठ दस बारह घंटे मिनिमम पढ़ना पड़ेगा, तब जाके कुछ चांसेस है तुम पास हो जाओगे, अदरवाइज फेल होने के चांसेस पक्का है। तो बेटा प्लान हमेशा न्यू रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनते हैं। बेटा आठ नौ घंटे पढ़ने के बाद मुश्किल से CA में छह परसेंट रिजल्ट आता है और आईएएस में पॉइंट टू परसेंट रिजल्ट आता है, ठीक है ना। आठ दस घंटे पढ़ने के बाद अगर वो जो पढ़ेगा ही नहीं वो तो एंट्री भी नहीं ले सकता उसके बारे में। प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक. प्लान हमेशा किसके बारे में है? Looking ahead and preparing for future. इसका मतलब है फ्यूचर को देखो, एनालाइज करो और प्रिडिक्ट करो। क्या कह रहे हो बेटा? बेटा अभी तो कुछ भी तुमने, मैं सही बता रहा हूँ, अगर तुमने कुछ भी आगे कोर्सेज करने हैं, प्रोफेशनल स्टडी करनी है, तो बेटा अभी तो तुम जिंदगी के मजे ले रहे हो। कॉमर्स विदाउट मैथ्स इस रियलिटी में बहुत ही तुम्हारी जिंदगी के मजे हैं, क्योंकि बेटा विद मैथ्स वालों को तो, लेकिन बेटा सिक्स नंबर पे तो, सिक्स पे तुमने और कोई सब्जेक्ट ले रखे है नहीं? हाँ वो ज्यादा सही रहेगा। बेटा मैं ऐसे ऐसे मतलब मेरे खुद के नोन है जो एट्टी या नाइन्टी परसेंट बाकी सब्जेक्ट में उनके बैठ रहे हैं ऑन एन एवरेज, और मैं इसमें उसके पंद्रह नंबर ही आए थे, ठीक है ना। तो अगर ऑप्शनल ना सब्जेक्ट हो तो बड़ी दिक्कत हो जाती है, इसीलिए ऑप्शनल मैथ्स के साथ ले लेना चाहिए। है क्या?
सम, समझ गया मैं, समझ गया। और बेटा एक लास्ट पॉइंट, ये जो ज्यादातर लोगों पे है नहीं, प्लानिंग क्या रिक्वायर करता है, है ना, ये कुछ है वैसे अगर इसको कभी देखा जाए तो एप्लीके, हाँ गलती से, planning requires application of mind involving intelligent imagination and sound judgement. ये एक intellectual activity of thinking rather than doing. वैसे ज्यादा भी नहीं सोचना चाहिए बेटा। अभी दो मिनट एक बार आप इसे जल्दी से रिवाइज कर लो, फिर मैं आज इसके बाद प्लानिंग की लिमिटेशंस भी क्या करवा दूँगा, कंप्लीट करा दूँगा। बेटा मैंने अभी आपके साथ एक टॉपिक किया प्लानिंग का Meaning और फीचर्स। जल्दी से आज एक और टॉपिक कंप्लीट करेंगे, लिमिटेशंस। और लिमिटेशंस को समझने के लिए बेटा मैं तो एक बात मतलब इस तरीके से समझाता हूँ जिससे आपको चीजें इजीली याद रहें। तो क्या है लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग, जरा ध्यान से समझते हैं। बेटा प्लान बनाना अच्छी बात है, इंपॉर्टेंस अभी पढ़ लेंगे, लेकिन प्लान बनाने में कमियाँ भी बहुत हैं। क्या क्या कमी है जब हम प्लान बनाते हैं तो उन सारे पे डिस्कशन करेंगे, और वो कमी मैं इस तरीके से समझाता हूँ याद कराने के लिए कि आप उसे याद कैसे रख सकते हो लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग को। तो एक सेकंड, आई नहीं बेटा फीस तो आनी है जरा चार बजे सबको। नहीं आना, नाम लेता हूँ, नाम लेता हूँ, आज नाम लेता हूँ चार बजे रिकॉर्डिंग में साथ में। हाँ किस इस बच्चे की फीस नहीं आई है, हैं? कर दी बेटा शुरू, टेंशन ना लो। अब बेटा आप शुरू, अभी स्टार्ट कर दिया मैंने और रिकॉर्डिंग अपलोड करना कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आ रहा यहाँ से फैक्ट्री वाले तो खाली बैठे हैं, बिजनेसमैन तो पैसे कमा ही नहीं रहे। फादर का बिजनेस किस चीज का है? खेती बाड़ी वालों को तो टैक्स भी नहीं देना। नेता है आरएलडी के। हम्म, सबसे बड़ी चीज तो पावर ही है। नेता लोग तो वैसे कमाते ही नहीं, पैसा ही नहीं होता उनके पास।
मैं वही तो कह रहा हूँ ना। और ऊपर से इनकम टैक्स भी नहीं देते, कह रहे पैसे नहीं कमाते हैं। ना नेता लोग ना फार्मिंग वाले, दोनों ही। हमारे जैसे तो बेचारे मेहनत करके दो पैसे नहीं कमाते, वो भी हजम नहीं हो रहे। शांत। प्लानिंग की लिमिटेशंस ध्यान से समझना बेटा, मैं इस तरीके से समझाता हूँ। आर डी शर्मा बुक के बारे में तो सुना होगा। हाँ, मैं इसकी आर डी शर्मा बुक जो है, एक तो बहुत कॉस्टली है, बहुत ज्यादा कॉस्टली है and also very time consuming, time consuming भी बहुत ज्यादा है। और इवन पूरी बुक भी कर लो, मैं कह रहा हूँ एक एक क्वेश्चन कर लो आर डी शर्मा, तो कोई गारंटी नहीं है सक्सेस की। बेटा ये जो मैंने लिखवाया ये प्लानिंग की लिमिटेशंस हैं। हमारी प्लानिंग भी बहुत कॉस्टली है भैया। कैसे प्लान बनाने को खर्चा आता है, वही बात है ना। अब तुम्हारे छोटे छोटे लोगों की बात तो नहीं हो रही, यहाँ बात हो रही है जब रिलायंस टाटा जैसे कंपनी प्लान बनाती होंगी कि भाई हमें कल को एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है, हमें कल को नए बिजनेस में एंटर करना है, अभी मेरा ये बिजनेस चल रहा है, ईवी सेक्टर में मुझे आना है, तो क्या भैया पैसा लगता होगा? बिल्कुल शांत, बिल्कुल लगता है। भैया कैसे लगता है जरा थोड़ा सा ये बताओगे, प्लान बनाने में क्या पैसा लग सकता है, कौन सा पैसा लगाना पड़ता है भैया प्लान बनाने में? एक तो मीटिंग के एक्सपेंस होंगे, हॉल बुक होगा, सारे अलग अलग एम्प्लॉइज आएँगे, स्पेशलिस्ट लोग आएँगे, स्पेशलिस्ट लोगों को फीस देनी पड़ेगी, जो पढ़े लिखे लोग आएँगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, उनको फीस देनी पड़ेगी, वो फ्री में नहीं आते भाई साहब। हर कोई अपनी एक्सपर्टाइज की क्या मानता है, फीस माँगता है भाई साहब। लाओ एक घंटे के लिए आया, लाओ पाँच लाख दस लाख रुपए का चेक रेडी रखना, तो इट इज वेरी कॉस्टली। दूसरी बात, प्लानिंग टाइम कंज्यूमिंग कैसे है भैया? बेटा प्लानिंग टाइम कंज्यूमिंग इस तरीके से है, बेटा शांति से पढ़ लो। प्लानिंग टाइम कंज्यूमिंग कैसे है? प्लानिंग टाइम कंज्यूमिंग इस तरीके से है कि जब आप प्लान बनाते हो तो आपको पहले उस प्लानिंग के रिगार्डिंग डाटा क्या करना पड़ता है, कलेक्ट। फिर उस डाटा को क्या करना पड़ता है, एनालाइज। फिर उस डाटा को कलेक्ट करने के बाद एनालाइज, बीच में उसे प्रेजेंट भी करना है। पता चला इसमें इतना टाइम लग गया कि अब टाइम लेने, अब डिसीजन लेने का जो टाइम था वो बहुत ज्यादा क्या हो गया, डिले। पता चला आप सोचते रह गए, सामने वाली कंपनी वो काम भी करके चलेगी। तो इसीलिए बहुत ज्यादा सोचना भी नहीं चाहिए। और टाइम किसमें लगता है इन्हीं चीजों में बेटा, आप प्रैक्टिकली समझो। एक कंपनी जब सोच रही है कि यार मैं नया प्रोजेक्ट ला रही हूँ, जैसे अंबानी जी ने सोचा होगा कि मैं जियो का प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करता हूँ, पता नहीं कितने लाख करोड़ का प्रोजेक्ट था, तो कितने ही प्लान बनाए होंगे। पहले उन्होंने अलग अलग जगह से डाटा कलेक्ट किया होगा, फिर उसे प्रेजेंट, फिर मीटिंग्स, फिर उसको एनालाइज, पता नहीं कितने साल लग गए होंगे।
तो कितनी बार इतना टाइम लग जाता है, पता चला कोई दूसरा बंदा इतने में बना के उसे इम्प्लीमेंट करके भी चला गया। अब जैसे कोविड वैक्सीन है, भाई साहब जब ये कोविड की वैक्सीन आनी थी तो अलग अलग कंपनीज ने पूरी फाइट करी, जितनी भी फार्मास्यूटिकल्स कंपनी थी, क्योंकि पता था जिसने पहले डोज बना दी उसके मजे ही मजे हैं। एक बस वो वो डोज बनाने के लिए भी कितनी प्लानिंग करी होगी उन्होंने, डाटा ही तो कलेक्ट करते हैं वो। पहले जब एक वैक्सीन बनती है ना, वो ह्यूमन पे ट्रायल होता है उस पे, कि पहले पहले तो ऑफ कोर्स पहले आप उसे एनिमल्स पे ट्रायल करोगे, देन ह्यूमन पे भी ट्रायल होता है उसका, कि भाई पहले सौ पाँच सौ लोगों को बुला के देखा जाता है, उन पे टेस्टिंग की जाती है, और अगर रिजल्ट फेवरेबल ना आए दोबारा ट्रायल वन पे जाओ। इसमें अलग अलग ट्रायल हैं कि पहले phase one, phase two, phase three, जब उसके बाद भी हम इंट्रोड्यूस कर देंगे, देन हम ये कहते हैं कि अभी भी कितने हॉस्पिटल्स में ट्रायल पे चलेगी, जब रिजल्ट फेवरेबल आता है तब जाके उसे क्या किया जाता है, अलाउ किया जाता है कि अब इसे एज ए मेडिसिन क्या कर सकते हैं यूज। इवन इसी के ऊपर तो पूरा का पूरा एक वेब सीरीज भी बना दी है डिज्नी वालों ने ह्यूमन नाम से, जिसमें दिखा रखा है कि जो मेडिसिन इंडस्ट्री है, ये फार्मास्यूटिकल्स, वो कितनी बार कितनी चीजें गलत कर देते हैं बस एक मेडिसिन को टाइम पे लॉन्च करने के लिए या पैसा कमाने के लिए। तो बेटा कोई भी धंधा ले लो, हर एक धंधे को बनाने में क्या लगता है, काफी टाइम। हर एक धंधा क्या है, वेरी, मतलब प्लानिंग क्या है, वेरी कॉस्टली। और बेटा आपका प्लान आपकी सक्सेस की गारंटी की कोई भी कोई गारंटी नहीं है। जैसे कि मैं कह रहा हूं आपने बहुत बढ़िया धंधा किया, कोविड आ गया, क्या कर लोगे तुम? कुछ भी नहीं कर सकते। चलो कोविड के बाद छोड़ते हैं, एयरटेल का सब सही चल रहा था, जियो आ गया, क्या कर लेगा एयरटेल? कंपटीशन चेंज हो गया तो आप कुछ कर ही नहीं सकते। कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया, जोशीमठ में आपने देखा आज के दिन, तो आपका धंधा था वहां पे, सब चीजें सही थी, आपने एक होटल बनाया, नेचुरल डिजास्टर आ गया, पता चला जमीन जमीन खिसक गई वहां की, जो हो रहा है इस समय जोशीमठ में, बताओ क्या कर लोगे तुम धंधा? कोई नेचुरल डिजास्टर में तुम्हारे सारे के, इसीलिए तो आते हैं बेटा गॉड्स, भगवान के आगे सारे प्लान फेल हैं। सबसे पहले बेटा अपने आप को तो सबसे पहले उससे थैंक यू या उससे रिक्वेस्ट करना चाहिए कि भाई आप हमारे फेवर में रहो, अगर आपके फेवर में लक है तो कुछ हो जाएगा, अदरवाइज कुछ नहीं होगा। तो एक अच्छा प्लान, कोई भी ऐसा प्लान नहीं जो हंड्रेड परसेंट सक्सेस की गारंटी दे। कोई भी अन वांटेड सिचुएशन आपके सामने आ सकती है, जैसे मैंने कोविड वगैरह का है। बेटा कल अक्षत आप इस जगह बैठने वाले हो, बेटा फोन को साइड में रख दो, पहले भी मैंने कुछ नहीं कहा आपको। It is very costly, very time consuming, does not guarantee success. और भैया डी और आर का मतलब क्या, ध्यान से समझना। डी का मतलब है डायनामिक एनवायरनमेंट, ये इसी से रिलेट भी कर सकते हैं। डायनामिक का मतलब प्लान चेंजिंग एनवायरनमेंट में काम नहीं करता।
जैसे कोविड एक एग्जाम्पल है, मैंने वही पुराना एग्जाम्पल दूं, आपके स्कूल मैन्युफैक्चरिंग ड्रेसेस के बिजनेस में थे या आप होटल इंडस्ट्री में थे, आपने प्लान बनाया भाई साहब अगले साल तो बहुत बढ़िया धंधा चलेगा, रेस्टोरेंट बार का धंधा था, खोला ही था इस साल, लीज पे लिया ही था होटल, गवर्नमेंट के रिस्ट्रिक्शन आ गई, भाई कोविड लग गया, लॉकडाउन, लॉकडाउन खुल गया तो तब भी होटल्स में अलाउ नहीं था कितने महीने जाने तक। और इवन रेस्टोरेंट में तो ये कंडीशन थी कि पहले तो अलाउ नहीं होगा, सीटिंग होगी तो एक स्पेस छोड़ के, वे कह रहे फिर कौन आएगा खाने। तो मतलब आपके जो प्लान्स है वो डायनेमिक एनवायरनमेंट में जब चीजें चेंज होती है वो काम नहीं करते। और दो पॉइंट और, प्लानिंग लीड्स टू रिजिडिटी। बेटा प्लीज बात ना हो, प्लानिंग से रिजिडिटी आ जाती है। रिजिडिटी का मतलब जब आप अड़ियल हो जाते हो कि ये प्लान अब मैं जल्दी से चेंज नहीं करूंगा। मतलब आपने एक प्लान पिछले साल बनाया, उससे सक्सेसफुल रिजल्ट आ गए, आप सोचोगे यही प्लान मैं दोबारा रिपीट करूंगा, लेकिन उससे सक्सेस की गारंटी नहीं मिलेगी। पता क्यों? क्योंकि क्या पता पिछले साल सिनेरियो अलग था, इस साल सिनेरियो अलग हो जाए। एयरटेल ने एक साल 2015 में एक जीबी के ढाई सौ रुपये ले लिए, चलो चल गया धंधा, बिना सोचे समझे। वो कह रहा है मैं तो 2016 में भी एक जीबी के ढाई सौ रुपये लूंगा, मैं तो लूंगा, मैं नहीं बदलता, मैं तो रिजिड हूँ, देख पिछले साल भी तो धंधा चला था, धंधा डूब जाएगा उसका। और उसने शुरू में चेंज नहीं किया था, कितने कस्टमर लॉस किए उसने, कितने ही उसको नुकसान हुआ। फिर उसे समझ में आया बे नहीं बे नहीं, अगर इससे पंगा लेना है अंबानी जी से तो मुझे भी अपने प्लान में क्या लाना पड़ेगा, चेंज। अगर आप रिजिड बन गए कि मैं चेंज नहीं होऊंगा तो कुछ नहीं कर सकते। और लास्ट पॉइंट, प्लानिंग रिड्यूसेस, ये आर से प्लानिंग रिड्यूसेस क्रिएटिविटी। सबसे बड़ी दिक्कत है हमारे एजुकेशन सिस्टम में, प्लान्स में, सब में। लेकिन बात को ध्यान से सुनना बेटा, कंपनी में तीन लेवल होते हैं, टॉप, मिडल और ऑपरेशनल। ये क्रिएटिविटी पता किसकी खत्म करा रहे हैं? मिडल और ऑपरेशनल की। ये पता क्या बात कह रहे हैं? कह रहे हैं जो टॉप लेवल एक प्लान बना देता है वो इन पे जबरदस्ती इम्पोज किए जाते हैं, इन्हें अलाउ ही नहीं किया जाता कि ये कुछ क्या कर सके उसमें डिविएशन। तो क्रिएटिविटी का स्कोप ही कहाँ रह गया, खत्म। और दूसरी बात, हम आपको क्रिएटिविटी के लिए टाइम ही कहाँ दे रहे हैं? हमारा एजुकेशन सिस्टम ही हमें बेटा पता नहीं कितने साल हो गए कि हमने कोई इनोवेशन में या साइंस में कोई इस समय अवार्ड जीता हो इंटरनेशनल लेवल पे, कोई अवार्ड ही नहीं आया, नोबेल प्राइज ही नहीं आया इंडिया को। क्यों? क्रिएटिविटी है ही नहीं इंडिया में, बिल्कुल क्रिएटिविटी जीरो कर रखी है हमने एजुकेशन सिस्टम से। और मैंने आपको पहले ही बताया था जब इनिशिएटिव का प्रिंसिपल समझा रहा था, गूगल कंपनी है जिसे पता है भाई साहब क्रिएटिविटी की क्या रेलेवेंसी है, वो अपने एम्प्लॉयज को हर एक मंथ में 20% उसका टाइम, अगर वो 30 दिन काम करने आ रहा है, पहली बात 30 दिन तो आएगा नहीं, 20 एक दिन ही आएगा, वहां पे छुट्टियां ही बहुत होती है, तो उसमें भी वो 4 दिन कुछ काम नहीं करेगा, फ्री टाइम आओ, लेकिन कंपनी रिलेटेड काम नहीं हो, कुछ क्रिएटिव सोचो, कोई भी प्रोजेक्ट सोचो। और इसी प्रोजेक्ट से उन्होंने गूगल मैप जैसे अपने सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंट करा लिया। बस किसी ने बैठे बैठे खाली टाइम पे सोचा यार गूगल सही तो चल रहा है, लेकिन एक ऐसा सॉफ्टवेयर भी होना चाहिए जो हमें क्या दिखा दे, ट्रैफिक के बारे में, जो हमें अलग अलग रूट्स दिखा दे। वो एक प्रोजेक्ट शुरू हुआ था ऐसे ही और एक इतना बड़ा बन गया। बेटा इसे कहते हैं कि आपको क्रिएटिविटी, जब तक क्रिएटिव नहीं सोचोगे तब तक इनोवेशन नहीं होगा। तो बेटा इनोवेशन तभी होता है जब आप कुछ क्रिएटिवली सोचते हो, जब आप फ्री टाइम पे कुछ सोचोगे। बेटा एक बार जरा हेडिंग्स देख लें क्या सही बताई या नहीं, और याद कर लेंगे। पहला क्या बताया, प्लानिंग लीड्स टू, एक बार प्लान बन जाता है तो आप उसे जल्दी से चेंज नहीं कर सकते और ये रिजिडिटी कल को दिक्कत क्रिएट कर सकती है। प्लानिंग कहाँ काम नहीं करता, डायनेमिक एनवायरनमेंट में। आपको पता है हमारा बिजनेस एनवायरनमेंट, चैप्टर थ्री की लाइन चेप देना। बिजनेस एनवायरनमेंट क्या है, ये पांच डायमेंशन है, इसमें कॉन्टिन्यूसली क्या होते रहते हैं, चेंज। बेटा अगर आप नहीं अडेप्ट करोगे आप डूबोगे। एग्जाम्पल नोकिया। बेटा अगर ना करो चेंज कोई पूछेगा भी नहीं आपको। प्लानिंग क्या कम कर देता है, क्रिएटिविटी। देखो प्लान कौन बनाता है, टॉप मैनेजमेंट। बाकी मैनेजर इसे क्या करते हैं, इंप्लीमेंट। तो ये उन मैनेजर्स की क्रिएटिविटी को क्या कर रहा है, खराब कर रहा है, खत्म। प्लानिंग में काफी क्या आता है, खर्चा। भैया कैसा खर्चा आ रहा है ये तो बता दो ना। तो काफी छोटे मोटे खर्चे like board rooms meeting, discussion with professional expert, preliminary investigation. मैं आपको बताऊं बेटा, आपने फॉर एग्जांपल हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में कोई केस चल रहा है आपका और आप एडवोकेट से खाली कंसल्टेंसी लेने जा रहे हो, तो वो पता एक घंटे की जब आपके लिए हियरिंग करने जाते हैं तो पांच लाख दस लाख रुपए एक घंटे के ले लेते हैं। ये तो एक छोटे से केस बता रहा हूँ, कहाँ पे जब तुम हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में छोटे केस लड़ने जाओगे, जब हजारों करोड़ों की बातें होगी ना, तो पता नहीं कितने ही पैसे मांगते हैं एडवोकेट्स एक केस को वहां पे प्रेजेंट करने के। प्लानिंग बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, ये काफी लेंथी प्रोसेस है। क्यों? क्योंकि पहले आपको ऑब्जेक्टिव डिफाइन करना है, डाटा कलेक्ट करना है, एनालाइज करना है। और एक और बात, प्लानिंग से सक्सेस की कोई गारंटी, अगर आप पिछले प्लान को दोबारा अप्लाई करोगे जो पहले सक्सेसफुल थे, तो ये जरूरी नहीं है कि वो प्लान दोबारा भी काम। सिंपल बेटा, टेंथ क्लास में दो घंटे पढ़ के भी नाइन्टी परसेंट आ सकते हैं। और अगर आप सोचो यही काम मैं प्रोफेशनल स्टडी में कर दूं, तेरा भाई बनेगा CA दो घंटे पढ़ के, तो बेटा कार्टून आर्टिस्ट बनेगा दो घंटे में और कुछ नहीं बनेगा। तो ये बहुत जरूरी है कि आपके जो प्लान पहले थे वो दोबारा अच्छे रहें, ऐसा जरूरी नहीं। और लास्ट पॉइंट, प्लानिंग की कुछ क्या है, external limitations like natural calamity में आपका प्लान काम, गवर्नमेंट ने पॉलिसी बना दी, आपका धंधा बहुत बढ़िया चल रहा था, कल से अल्कोहल बिकना बंद, जैसे कि गुजरात में है, अल्कोहल वहां पे आप बेच नहीं सकते, अलग अलग जगह है जहां पे आप ये चीजें बेच नहीं सकते। आपका धंधा था वहां पे बढ़िया, आपका धंधा खत्म। कॉम्पिटिटर की स्ट्रेटेजी आ गई नहीं, जियो, तो उसका एयरटेल का बिजनेस खत्म। बेटा हेडिंग साइडिंग रीड आउट कर लो, कोई डाउट हो तो बताओ। बात ना हो, लिमिटेशंस, फीचर्स और Meaning.